दोस्तों, जुआ में कंगाल से कंगाल व्यक्ति भी करोड़पति बन जाता है और करोड़पति कंगाल। दोस्तों, क्या आप भी जुए में जीतना चाहते हैं? क्या आप भी किसी लॉटरी में बाजी मारना चाहते हैं? तो दोस्तों, आप सही वीडियो देख रहे हैं। आपको इस वीडियो में दिखाएंगे कि आखिर किसी भी बाजी को कैसे जीतें। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को अंत तक देखते रहें और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब करें तथा घंटा बटन को भी दबा दें, जिससे हमारे वीडियो मिले आपको सबसे पहले। तो दोस्तों, चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, सबसे पहला उपाय है, शनिवार के दिन सुबह जल्दी उठकर नहा धोकर छुई मुई के पौधे के पास जाएं और उनसे प्रार्थना करें कि आप उनका इस्तेमाल लॉटरी जीतने के लिए करना चाहते हैं, इसलिए आप उन्हें कल लेने आएंगे। अगले दिन सुबह फिर नहा धोकर पौधे के पास जाएं और उनकी पूजा करने के बाद उनसे अपने साथ चलने की प्रार्थना करें। फिर आप पौधे को अपने घर लाएं। ध्यान रहे कि इस दौरान कोई आपको टोके नहीं और कोई टोके भी तो आप उसको जवाब न देते हुए आगे बढ़ें। पौधे को घर लाकर किसी लाल कपड़े पर रखें और उसकी धूप रोली से पूजा करें। पूजा के बाद आप पौधे को कपड़े में लपेटें और अपनी दाईं भुजा पर बांध लें। दोस्तों, ये उपाय लॉटरी जीतने के लिए बहुत कारगर है। इसे आज तक जिसने भी अपनाया है उसे लाभ जरूर मिला है, तो आप भी इसे अपना सकते हैं। दूसरा उपाय, दूसरे उपाय में आपको शुक्ल पक्ष के गुरुवार को बरगद के पेड़ का एक पत्ता, पांच मिठाइयाँ और दो इलायची लेनी है। फिर आप बरगद के पत्ते में इलायची और मिठाइयाँ को बांध दें। अब एक लोटा पानी और इन सामान को लेकर पीपल के पेड़ के पास जाएं और पहले पेड़ की जड़ में पानी चढ़ाएं और फिर बरगद के उस पत्ते को जिसमें मिठाई और इलायची है उसे हाथ में रखते हुए पीपल के पेड़ से अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए प्रार्थना करें। फिर आप इस पत्ते को भी पीपल के पेड़ को अर्पित कर दें। ध्यान रहे कि ये उपाय आपको शाम को सूरज के ढलने से 30 मिनट पहले करना है।
ये उपाय भी आपकी लॉटरी में जीत की मनोकामना को पूरा कर सकता है। तीसरा उपाय, शुक्रवार के दिन आप सफ़ेद रंग की धोती पहने और उत्तर दिशा में सफ़ेद रंग का सूती आसन बिछाएं। आसन पर स्वर्णाकर्षण गुटका रखें और उसके सामने तेल का दीपक जलाएं। अब आप एक विद्युत माला लें और इक्कीस हजार बार ओम नमो वीर वैताल आकस्मिक धन देही देही नमः मंत्र का जाप करें। ये उपाय आपको 21 दिनों तक रोजाना करना है। इससे स्वर्णाकर्षण गुटिका सिद्ध हो जाती है, जिसे आप पूजा के बाद अपनी जेब में रखें। ये उपाय आपको हर क्षेत्र में सफलता और उन्नति दिलाता है। चौथा उपाय, देवी लक्ष्मी को खुश करने के लिए और अपनी हार को जीत में बदलने के लिए आपको लॉटरी खेलने से पहले ओमकारम बिंदु संयुक्तम नित्यम ध्यायन्ति योगिन कामदं मोक्षदं चैव ओमकाराय नमो नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। इस मंत्र के जाप से माता लक्ष्मी आप पर अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखती है और आपके धन में बढ़ोतरी होती है। दोस्तों, यही कुछ उपाय है जिससे आप जुए या लॉटरी में जीत हासिल कर सकते हैं। धन्यवाद।